यार वैशाली, ये digital rupee की क्या हवा चल रही है? upi तो 2016 से है।
upi और digital rupee कहने के लिए तो दोनों डिजिटल है, मगर कंप्लीटली डिफरेंट है।
मतलब?
देख, upi के थ्रू जब भी हम किसी को भी पे करते हैं तब हमारा पैसा फ्लो होता है हमारे अकाउंट से हमारे बैंक के सेटलमेंट अकाउंट पे, फिर जाता है शॉपकीपर के बैंक में और फिर शॉपकीपर के अकाउंट में। मगर क्योंकि digital rupee एक सीबीडीसी है जो ब्लॉकचेन पे बेस्ड है, तो आपका पैसा डायरेक्टली आपके फोन वॉलेट से शॉपकीपर के फोन वॉलेट पे फ्लो होगा, किसी भी बैंक के इन्वॉल्वमेंट के बगैर, ठीक जैसे कैश ट्रांजैक्शन सेटल होते हैं। इसकी वजह से बैंकिंग सिस्टम पे कोई प्रेशर भी नहीं आएगा और digitalcurrency के रेस में इंडिया काफी आगे होगा।
ओह, तो ये है डिफरेंस upi और digital rupee में। मगर तुझे ये सब कुछ कैसे पता है?
क्योंकि मैं Angel One के वीडियोस देखती हूँ और उन्हें फॉलो भी करती हूँ यूट्यूब पे। So do subscribe to Angel One's YouTube channel.